करेंगे Kanker की, जहाँ टिकट कटने पर mohan mandavi का दर्द छलका है और कहा उन्होंने कि मेरे खिलाफ झूठे आरोप लगाए गए। mohan mandavi ने कहा कि टिकट कटने की जांच होनी चाहिए, आखिर क्यों झूठे आरोप लगाए गए, टिकट काटने वाले को सजा मिलनी चाहिए। mohan mandavi ने कहा कि राष्ट्रीय महामंत्री ने काम की तारीफ भी की है मेरी, मुझे जो काम सौंपा गया मैंने वो पूरा किया। राष्ट्रीय नेताओं ने कई बार मेरी पीठ भी थपथपाई है, बावजूद इसके टिकट कटने को लेकर mohan mandavi का दर्द छलका है।
कि माननीय प्रधानमंत्री मुझे रामायणी करते कहते थे, मेरे काम से बड़े खुश थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष मेरे काम के प्रति बड़े खुश थे और सदर के अधिकांशतः नेता मेरे को रामायणी कहते थे और मेरे रामायण के प्रति बड़े खुश थे। और हमारे यहाँ तक के राष्ट्रीय महामंत्री बी संतोष जी, वो भी बोले मोहन तुम्हारा रिपोर्टिंग बहुत अच्छा, बहुत अच्छा काम कर रहे हो करके उन्होंने भी कहा। लेकिन ऐसा मुझे लगता है कि मेरे खिलाफ कूट रचित करके, मेरे खिलाफ झूठा आरोप लगा करके नाना प्रकार के आरोप लगाए होंगे, तभी मेरा टिकट कटा होगा, ऐसा मैं मानता हूं। क्योंकि आप ही बता रहे थे कि हमारे प्रदेश अध्यक्ष कहते थे कि जिसका काम अच्छा होगा उसी को देंगे करके, तो मेरा काम में कहाँ कमी हुई? मैं तो जिसको मैं काम सौंपा गया, राम काज किन्हें बिना मोही कहाँ विश्राम करके मैं चलता था और मेरा टिकट काट दिए।
तो टिकट कटने पर mohan mandavi का दर्द छलका है। उनका ये कहना है कि मुझे जो कार्य पार्टी की तरफ से दिए गए थे वो तो मैंने पूरा किया, लेकिन बावजूद इसके मुझे नहीं पता कि आखिर टिकट क्यों कटा है। खेम नारायण संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। खेम नारायण, सवाल ये कि एक तरफ mohan mandavi का कहना है कि मुझे जो जिम्मेदारी दी गई थी मैंने उसे पूरा किया, तो टिकट काटने की असल वजह क्या है? क्या मौका किसी और को पार्टी देना चाहती थी इसलिए टिकट काटा गया?
जी देखिए, भाजपा जो है अपने जो टिकट वितरण की जो उनकी जो प्रणाली है उसमें अक्सर देखा जाता है कि वो किसी न किसी नए चेहरे को उम्मीदवार बनाने का प्रयास करते हैं। हालांकि लोकसभा सांसद रहे mohan mandavi हैं, उन्होंने लगातार लगातार ये पाँच वर्षों तक सांसद रहे हैं और इनकी भी रिपोर्ट कार्ड जब पार्टी ने टिकट वितरण के पहले जो है तैयार करवाई होगी तो हो सकता है कि इनके जो रिपोर्ट कार्ड है उसमें जो रही होंगी, खामियां रही होंगी, कमियां रही होंगी, शायद उनकी वजह से इनका टिकट कट गया है।
हम्म।
लेकिन उसी बात पर mohan mandavi का ये कहना है कि जो रिपोर्ट कार्ड तैयार की गई होगी उस रिपोर्ट कार्ड को सही तरीके से केंद्रीय चुनाव समिति के सामने नहीं रखा गया, जिसके कारण से मेरा जो टिकट जो है वो काट दिया गया है, ऐसा उन्होंने अपना आरोप लगाया है। उनका आज जो है दर्द यहाँ पर छलकता हुआ नजर आया है। जी।
खेम नारायण, बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए। तो फिलहाल तमाम तरीके के बयान सामने आ रही हैं, आ, लेकिन नेताओं की अपनी अपनी बातें हैं और अपनी।